कहते हैं प्यार तो किसी समय और किसी से हो सकता है दिल्ली मडर केस में भी निक्की को पहली नजर में प्यार हो गया था और ओभी बस में लेकिन प्यार कतल में कैसा बदला उसकी सची कहानी आज आपके सामने तीन फ्रीज जिसने पिछले नो महीनों में सर्द कर देने वारी तीन लासों की सक्ल में कतल की तीन संसनी खेज कहानिया उगली है पहली दो फ्रीज जब दो लासों उगली तो काइदे से दोनों मामले में काटिल कोई पता ही नहीं था कि कतल के बाद लास शुपाने का उसका ये तरीका कोई और चुरा रहा है वजा ए थी कि जब फ्रीज से सर्धा की लास की कहानी बाहर आई तब तारीक थी 14 नावंबर 2022, इसके बाद दूसरी बार जब फ्रीज का दरवाजा खुलने पर अंजन दास के कटल की कहानी सामने आई तब तारीक थी 28 नावंबर 2022 और अब तीसरी बार जब फ्रिज ने लास उगली है तब वो तारीक थी 14 फरवरी 2023 यानि वेलेंटाइन डेल इस हिसाब से अगर देखे तो निक्की यादो के कातिल को पहली दो फ्रिज की कहानी पूरे अच्छी तरह से मालूम थी और यहीं से एस सवाल उठता है कि क्या निक्की की लास ठिकाने लगाने का आइडिया उसे सरधा और अंजन दास जैसे केस से आया और क्या निक्की की कातिल भी मौका मिलते हैं लास को ठिकाने लगाने के लिए लास के टुकडे करने वाला था नौ महिने के अंदर तीन फ्रिज से तीन बार आई ए तीन कहानिया दो सवाल पूछ रही है पहला क्या कराईम के आईडिया भी चुराए जाते हैं और दूसरा जब पता है कि फ्रिज का दर्वाजा खुलते ही कातिल पकड़ा जाएगा ऐसे में कातिल वहीं गल्तिया क्यों दोहराता है पस कुछ चीजों को छोड़ दे तो फ्रिज से बाहर आई सबसे ताजा कहानिया ठीक वैसी ही है जैसे अफदाब और सार्दा की कहानी थी अफदाब और सार्दा की पहली मुलकाद 2019 में हुई थी दोनों लिविन में रहते थे सर्दा अफदाब से साधी करना चाहती थी लेकिन सर्दा और निकी दोनों का दोनों का ही अन्जाम बंद फ्रिज निकला निकी यादों का दिल्ली की वोडर पर मवजूद जज़र इलाके में उसका घर था पिता सुनुल यादों का गुरुगुरा में मोटर रिपेरिंग का करवार था करवार है भी, बारावी की पढ़ाई के बाद निक्की घर से बाहर निकली, शुरूब में निक्की डॉक्टर बनना चाहती थी, मेडिकल इंट्रेंस एक्जाम नीट की तयारी के लिए उसने उत्तम नगर में एक कोचिंग सेंटर जोइन किया, ठीक उसी वक्त दिल्ली के नजब गड में रहने वाला कारवारी पिता बेटा साहिल उत्तम नगर में ही सेसी एक्जाम की तयारी के लिए दूसरे कोचिंग सेंटर में पढ़ाई कर रहा था, बस मैं आते जाते निक्की और साहिल की मुलकात होई, मुलकात दोस्ती में बदली, दोस्ती प्यार में निक्की निट किलियर नहीं कर पाई, उदर साहिल भी सेसी एक्जाम किलियर नहीं कर पाया, लिहाजा साहिल अब ग्रेटर नोडा में गलगोटिया कोलेज में दाखिल ले लेता है और फारमा की वढ़ाई कर रहा था साहिल के पीछे-पीछे निक्के 15 कॉलिज में बीए-इंग्स ओनर्स में दाखिला ले लेती है चुक linkage का घर ग्रेटरनोडा से बहुत दूर था लियाजा दोनों greater Noda में किडाय के मकान ले लेते हैं और दोनों living में रहना शुरू कर देते हैं इसे बीच कोरोना कोरोना दस्तक दे देता है दोनों अपने घर लौट आते हैं कोरोना खत्म होते होने के बाद निक की उत्तब नगर में बिंदापूर इलाके में किडाय के मकान में ही रहने लग अब तक सब कुछ ठीक चल रहा था मगर तभी साहिल की एक जूट निक्की की दुनिया में तुफान ला देता है तरसल विलेंटाइन डे करीब था निक्कील साहिल के साथ गुवा में विलेंटाइन डे मनाना चाहती थी उसने टिकट तक बुक कर रखा था मगर इधर साहिल की जिन्दगी और घर में एक नई कहानी जल्म ले चुकी थी, साहिल के घरवालों ने साहिल का रिष्टा कहीं और तैकर दिया था, 9 फर्वरी को सगाई थी और 10 फर्वरी को साधी, साहिल ने अपने घरवालों को निक्की के बारे में कभी कुछ बताया ही नहीं था, उधर साहिल ने अपनी मंगरी और साधी की बात निक्की से चुपाई थी, साहिल के घर में साधी के तैयारिया जोरो सोरों से जारी थी, सगाई की तारिक आ चुकी थी, 9 फर्वरी, इत्तिफाक से ठीक 9 फर्वरी को निक्की को साहिल की सगाई और साधी की सच का पता चल गया, वो इस धोके में आग बवूला हो गई उसने साहिल को फोन कर मिलने को कहा वो चाती थी कि साहिल उस रिष्टे को तोड़ कर उससे साधी कर ले यहीं बात करने के लिए उसने 9 फरवरी को साहिल को मिलने के लिए कहा 9 फरवरी के रात सगाई के बाद साहिल अपने हुंडई विरेना कार में विंदाफूर निक्की से रात करीब 11 बजे मिलने पहुँचा इतिफाक से निक्की की बेहन भी कुछ वक्त से निक्की के साथ रह रही थी बहन के सामने दोनों मिलते हैं इसके बाद निक्की साहिल के साथ कार में बैट कर निकल जाती है एक कहते हुए कि वो टीप पर देहरा दूद मसूरी जा रही है दरसल निक्की को उमीद थी कि वो साहिल के साथ वेलेंटाइन मनाने गोवा चली जाएगी मगर ऐसा होता नहीं है कार में बैठते हैं निक्की साहिल से लड़ने लगती है जगरने लगती है वो उसे अगले दिन होने वाले साधी तोड़ कर उससे साधी करने के जित करने लगती है हुन्डई वेरेना कार लगतार दिल्ले की सटकों पर दोर रही थी और कार के अंदर साहिल और निक्की जगट रहे थे रात करीब एक बजे कार आई एस बीटी के करीब कस्मीरी गिट पर रुकी सड़क पर सन्नाटा था साहिल ने कार सड़क किनारे रोक दी दोनों में लडाया अब भी जारी थी इसी बीच अचानक उस्से में साहिल ने कार में लगे मोबाइल चारजर यानि तार यानि डाटा केबल से निक्की का गला घोटना सुरू कर दिया थोड़ी देर में निक्की ने दम तोर दिया इसके बाद पहली बार साहिल घबराता है उससे समझ नहीं आता कि ओ आगे अब करे तो करे क्या लास अभी कार में थी और साहिल कार को बदहाल बदहवास इस्तिती में दिल लिकी सडको पर इधर उधर दवराता रहा इस दोरान एक बार भी किसी भी मोड पर नाके या किसी पुलिस वाले ने उसकी कार को नहीं रोका ना रोकने का इसारा किया कार भगाते अचानक साहिल को एक खयाल आया कि नजब गड में उसके गाउं मित्राओं में उसका धावा बंद होगा साहिल की साधी का वज़ा से धावा दो दिनों से बंद था साहिल को लगा कि आज की रात निक्की की लास धावे में ही चुपा दे बाद में मौका मित्ते ही लास को कहीं और ठिकाने लगा देंगे इसके बाद कस्मीरी गेट से मित्राओं गाउं की करिब 40 किरूमिटर की दूरी तैकर ओ धावा पहुचा कार से लास निकाली और धावे में मौजूद फ्रिज में निक्की की लास फूस कर रख दी धावा बंद होने की वज़़े से फ्रिज भी बंद था लास फ्रिज में रखने के बाद साहिल घर लटाया और उसी रात होने वाली उसकी साधी की तैयारी में जोरो सोय से जुट गया दस फरवरी को यानि निक्की के कतले के 24 घंटे के अंदर साहिल को एक दूसरी लड़की के साथ साथ फेरे ले रहा था उदर कुछ दूरी पर निक्की एक फ्रिज में बन थी साधी के बाद साहिल अपनी नई दुलहन को लेकर घर पहुँच चुका था और उसके घर से 700 मीटर की दूरी पर इस फ्रिज में तब भी निक्की बन थी 24 घंटे बाद तारीख बदल जाती है पिछले 24 घंटे से निक्की ने अपने घरवालों को फोन नहीं किया था जो उसका रूटीन था निक्की के पिता परिसान हो उठते हैं क्योंकि ऐसा उसने कभी भी नहीं किया था और निक्की की बहन से पूशते हैं बहन बताती है कि बिंदापूर अपने घर पर नहीं है, निक्की की एक दोस्त जो साथ रहती थी, ओभी बताती है कि निक्की घर नहीं आई है, बाद में निक्की की बहन अपने पिता को बताती है, निक्की आखरी बार साहिल नाम के अपने एक दोस्त के साथ गई थी, उस साह साहिल का नंबर भी पिता को देती है, तब पहली बार निक्की के पिता साहिल को फोन करते हैं, इसी तरह तीन दिन तक साहिल मतलब निक्की के पिता को टालता रहा, चुकि निक्की की बहन ने भी के दिया था कि यो ट्री पर देहरा दून और मसूरी जा रही है, लिहाजा वालों ने निक्की की गुमसूत्की की रिफोर्ट भी नहीं लिखवाई लेकिन तभी कहानी में एक नया ट्विश्ट आता है। 14 फरवरी को मित्राओं मित्राओं गाओं का एक सक्स इसी गाओं में रहने वाला दिल्ली फुलिस के एक अपसर को फोन करता है। वो गुमनाम सक्स साहिल और निक्की के रिष्टों को जानता था। उसे बात बड़ी अजीब लग रही थी कि साहिल की साधी हो गई और निक्की का अतापता नहीं है। उससे भी अजीब ए थी कि पिछले कुछ दिरों से उसे निक्की दिखाई भी नहीं दे थी। उसे साहिल के धाबे में कुछ गदी विदियो को लेकर भी सकता, इसी के बाद पुलिस की एक टीम साहिल के बंद पड़े धाबे में पहुचे, धाबे की तलासे ली और इत्यफाक से फिरिज का दरवाजा खोल दिया, सायद सरधा केस उन पुलिस वालों के जहन में ता जा थी फिरिज का दरवाजा खोलते ही निकी की लास बाहर आती है, इसी के बाद पुलिस साहिल तक पहुचती है, फिर साहिल के जरिये 9 महिने के अंदर इस तिसरी फिरिज से बाहर आई, तिसरी कतल की पूरी कहानी सामने आती है, तो क्या भी किसी से प्यार करते हैं और प्यार करत है यह भी ध्यान में रखना चाहिए ऐसा ना हो कि आपका प्यार अंतिम पड़ाओं में मौत बने धन्यवाद